Today the world has become mechanized. As compared to the human being in primitive stage, the modern times are totally different. The present age is full of developments in the field of science and technology. आज के वर्तमान समय में अगर computer की बात करें तो हर घर में किसी न किसी रूप में हर हाथ में आज पहुँच चुका है। आज हमारे जीवन में सभी क्षेत्रों में एक बहुत ही चमत्कारी चीज़ आ चुकी है जिसे हम मोबाइल कहते हैं या हमारे रूम में, स्कूल में, विद्यालय में, कॉलेज में computer आ गया है। और आज हमारे जीवन में लगभग सारी क्रियाएँ जो हैं वो computer से जुड़ी हुई हैं। तो इसको समझने के लिए कि computer किस प्रकार से हमें प्रभावित कर रहा है, how it has entered in all the fields of our life, let us discuss the related topic on computers which is computer assisted instruction, यानी कि computer सहाय अनुदेशन या इसको हम computer सहायित अनुदेशन भी कहते हैं। Welcome learners to my channel all about education. तो आज हम CAI के बारे में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे, जानेंगे कि क्या होता है C A I, computer assisted learning. ये एक ऐसी पद्धति है, एक ऐसी युक्ति है जिसका प्रयोग टीचर्स बहुत करते हैं, शिक्षक करते हैं, इंस्ट्रक्टर्स करते हैं, जो किसी फील्ड में इंस्ट्रक्शन देते हैं वो बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग करते हैं। इसमें टीचर जो है वो एक मशीन है, यानी कि computer, मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, ये हमारा टीचर है। उसके अंदर जो लर्निंग मटेरियल है, शिक्षण सामग्री है या जिसको हम सॉफ्टवेयर भी कहते हैं, वो मटेरियल वो मशीन हमें प्रदान करती है। तो वो एक टीचर के तौर पे है, यानी कि मशीन आपकी टीचर हो गई, ह्यूमन बीइंग, और उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो आपके टीचर का ब्रेन हो गया। तो इस तरह से लर्नर वहाँ से बहुत कुछ सीखते हैं अपनी क्षमता अनुसार, अपनी काबिलियत के अनुसार। और इसी को जो computer शिक्षण सामग्री या अधिगम सामग्री को हमने प्र-, सामने प्रस्तुत करते हैं उसको हम लोग CAI, CAI यानी कि computer सहायित अनुदेशन कहते हैं। तो अगर हम भट्ट एंड शर्मा की परिभाषा के अकॉर्डिंग बात करें तो इसके अनुसार computer सहाय अनुदेशन को शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति की दिशा में विद्यार्थी एवं computer नियंत्रित प्रस्तुतिकरण तथा अनुक्रिया रिकॉर्डिंग उपकरण के मध्य चलने वाली अंतःक्रिया के रूप में समझा जा सकता है। जो मैंने अभी आपको बात करी कि जो CAI है वो एक ट्यूटोरियल की तरह है, एक अनुदेशन के तौर पे है जो हमारी विभिन्न शिक्षण संबंधी जानकारियों, समस्याओं आदि में हमें जानकारी प्रदान करती हैं, हमें सूचनाएँ देती हैं और रेमेडियल लर्निंग भी देती है। रेमेडियल लर्निंग के उपचारात्मक अधिगम, यानी कि अगर आप किसी वजह से वो चीज़ समझ नहीं पा रहे हैं कहीं और सोर्स से, तो आपको computer उसको क्लियर करने में सहायक होते हैं। तो आप ये कह सकते हैं, जैसे हिलगर्ड एंड बावर कहते हैं कि computer assisted instruction has now taken as so many dimension that it can no longer be considered as a simple derivative of the teaching machine. तो अगर हम computer की बात करें तो computer का एक पुराना ट्रेडिशनल रूप हम बात करें तो वो है टीचिंग मशीन। लेकिन अब टीचिंग मशीन टीचिंग मशीन के तौर पर न रहकर उसके कई आयाम हमारे समक्ष आ चुके हैं और अब हम उस उसमें से अलग-अलग तरीके से पढ़ पाते हैं, जिसमें से एक बहुत ही बहुत ही सहायक, बहुत ही चमत्कारी एक उपयोग है, वो है CAI यानी कि CAI। तो CAI जो है इसमें जो technology यूज़ की जाती हैं, जो विभिन्न आप कह सकते हैं कि अनुदेशन या technology या तकनीकी यूज़ की जाती हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। वो तीन टेक्नोलॉजीज़ हैं, हार्डवेयर यानी कि कठोर उपागम, सॉफ्टवेयर यानी कि मृदुल उपागम और कोर्सवेयर यानी कि पाठ्य वस्तु उपागम। अब बहुत ही सरल आप इससे समझ सकते हैं जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। वैसे अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मेरे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर और सिस्टम अप्रोचेस संबंधी वीडियोस को देख सकते हैं, which I have already uploaded. Go through those videos and you will be, you will be able to understand what is the meaning of hardware and software and what is the difference between the two and why they are important for us, both hardware as well as software. तो अगर एक क्विक रिव्यू करें तो हार्डवेयर में आपकी मशीन आती है जिनको हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, जैसे कि आपका computer मॉनिटर है या आप बॉडी कह, कह सकते हैं जिसको, माउस है, स्क्रीन है, मॉडम है, स्पीकर है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, तो इसको हार्डवेयर technology कहते हैं। और सॉफ्टवेयर की अगर हम बात करें तो ये एक तरह की computer मशीन को संचालित करने के लिए उस computer की भाषा होती है जो computer मशीन को आदेश देती है और जो आदेश देकर आपको जो कोर्सवेयर है उसके अंदर यानी कि जो पाठ्य सामग्री है उसको प्रस्तुत करती है अधिगमकर्ता के लिए। So you can say that it is a language of computer machine. Courseware क्या चीज़ है? कोर्सवेयर आपकी वो पाठ्य वस्तु है, विषय वस्तु है, वो अधिगम सामग्री है जो सॉफ्टवेयर के रूप में computer मशीन में अपलोड की जाती है। तो इस तरह से ये तीनों ही चीज़ें CAI में कार्य करती हैं। अब कितने प्रकार के CAI होते हैं, आ, ये मतलब CAI के यूज़ पर डिपेंड करता है कि हम उसके क्लासिफिकेशन या उसका वर्गीकरण हम उसके कार्य के बेसिस पे कर सकते हैं कि कार्य के आधार पर वो कितने प्रकार का हो सकता है। तो सबसे पहले है रिकॉर्ड स्टोरेज। ये सबको पता है कि आज की तारीख में अभिलेख जैसे रिपोर्ट कार्ड, मार्क्स, डेटा, एक व्यक्तिगत ब्यौरा जैसे आधार वगैरह है, ये सब कुछ computer में आज सेव्ड है। तो ये एक तरह से हमारा अभिलेखकर्ता के रूप में प्रयोग होता है। फिर कंप्यूटिंग डिवाइस यानी कि यहाँ पर हम प्रयोग करते हैं किसी चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए यूज़ करते हैं, प्रयोगशाला में संगणन के लिए यूज़ करते हैं, तो हम कह सकते हैं संगणन उपकरण के रूप में है, जहाँ पे हम अक्सर प्रयोग किए जाने वाली चीज़ों को कैसे की जाती हैं और कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, कोई असाइनमेंट है हमारा, प्रदत्त कार्य है, उसको किस प्रकार से इस डिवाइस से हम संगणन या कंप्यूट कर सकते हैं। तो प्रतिभावान अधिक उपलब्धि प्राप्त करने वाले छात्रों को अपना एक सॉफ्टवेयर बनाने के लिए भी ये प्रोत्साहित करता है अपने हिसाब से। फिर उसके बाद आता है एज एन इंस्ट्रक्टर या टीचर, जैसे कि अभी मैंने बताया कि इसमें शिक्षण सामग्री होती है और मशीन एक टीचर के रूप में उस शिक्षण सामग्री को लर्नर के या स्टूडेंट के समक्ष प्रस्तुत करता है। और एक सिमुलेटर के रूप में जैसे कि CAI, CML, CAI मैंने बताया, CML computer manage instruction, तो इन सब के रूप में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसे अनुरूपण अनुदेशन उद्देश्य के लिए अद्भुत क्षमता रखते हैं। तो computer एक अनुरूपित परिस्थितियाँ दर्शा देता है। जैसे मान लीजिए आपको परिसंचरण तंत्र पढ़ना है या आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ना है, तो एक आपको सिमुलेशन का माहौल देता है, एक अनुरूपित माहौल देता है, एक नकली माहौल देता है जो असली के बिल्कुल करीब होता है और आप उस चीज़ को अच्छे से समझ पाते हैं। अब हम बात करें एडवांटेजेस की, यानी कि लाभ की, कि क्या लाभ होते हैं CAI के। बहुत सारे लाभ होते हैं लर्नर्स। जैसे कि अभी तक हमने जो डिस्कस किया है उसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो आ, हम कह सकते हैं कि एडवांटेजेस से भरपूर है, बेनिफिट से भरपूर है, इसके बहुत सारे उपयोग हैं। ये शिक्षकों तथा छात्रों के लिए तथ्यों तथा सूचनाओं की प्राप्ति का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्स है। इसमें जो भी पाठ्य योजना या लेसन प्लान या जो भी कंटेंट है वो मशीन के द्वारा बनाकर प्रस्तुत किया जाता है। तो जब इस तरह से कोई चीज़ प्रस्तुत की जाती है तो वो रिजल्ट ओरिएंटेड होती है, यानी कि परिणाम केंद्रित होती है, आपको ज़रूर अच्छे परिणाम मिलते हैं। दूसरा बहुत अच्छी बात यह है कि ये सीखने के अवसर मिलते हैं, लेकिन अपनी गति के अनुसार, अपने समय के अनुसार, अपने स्थान के अनुसार आप कहीं भी कभी भी कई बार आप उस चीज़ को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। यानी कि आप ये कह सकते हैं जब इतनी चीज़ें अच्छी हैं इसमें तो ये परंपरागत विधि से बहुत बेहतर है। जो ट्रेडिशनली टीचर पढ़ाती है, पढ़ा के चली जाती है, तो वो फिर दोबारा रिपीट होना बड़ा मुश्किल होता है, वो रिवीजन के दौरान ही होता है या फिर हम स्वयं करते हैं। तो ट्रेडिशनल मेथड से बेटर है और बहुत ही रुचिपूर्ण हो जाता है, बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है, because यहाँ पे हम बहुत सारे एनिमेशंस यूज़ करते हैं, चित्र यूज़ करते हैं, मैप यूज़ करते हैं, फिगर्स यूज़ करते हैं, चार्ट बन जाते हैं उसमें। तो इस तरह से जब होती हैं चीज़ें तो वो कहीं ना कहीं आपके अंदर एक सृजनात्मकता, एक नयापन, एक नवीनता लाता है, पढ़ने में भी और पढ़ाने में भी। और जैसे मैंने अभी बताया कि इसमें इतनी अध्ययन सामग्री सेव्ड रहती है, संचयी रहती है कि आप जब चाहें इसको दोबारा देख सकते हैं, दोबारा समझ सकते हैं और आप इस सामग्री को सहेज कर भी रख सकते हैं ताकि आप किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इसलिए ये कई लोगों तक पहुंच सकती है, इसकी रीचेबिलिटी बहुत हाई है, एक ही समय पर कई लोगों को मिल जाती है। लेकिन इतने अच्छे होने, लाभ होने के बावजूद इसमें कुछ न कुछ सीमाएं भी होती हैं, कुछ दोष भी होते हैं। इन दोषों की अगर बात करें तो जैसे कि आपने देखा हमें मशीन चाहिए, सॉफ्टवेयर चाहिए, सॉफ्टवेयर डेवलपर चाहिए, तो ये बहुत ही महंगा और खर्चीला एक अफेयर हो जाता है और इसके लिए कहीं ना कहीं एक्सपर्ट्स की, बिल्कुल विशिष्ट ज्ञानी लोगों की ज़रूरत पड़ती है जो सॉफ्टवेयर बना सकें। हमेशा आप computer से काम नहीं कर सकते, कहीं पे computer हो ना हो, कहीं पे मान लीजिए कि पावर सप्लाई नहीं है, बिजली नहीं है या कट गई है तो computer ऑफ हो जाता है। कई लोगों को मशीन से डर भी लगता है, कई लोग घबराते भी हैं, कई लोगों को लगता है कि हाथ से काम करना अच्छा होता है और उनको ये भी लगता है कई बार कि अगर ख़राब हो गया तो हमें बार-बार उसको रिपेयर कराना पड़ेगा, उसको सही कराना पड़ेगा। तो computer में अधिगमकर्ता का नियंत्रण तो रहता है, लेकिन इसके अतिरिक्त अगर देखें तो कभी-कभी computer का दुरुपयोग भी हो जाता है, समय की बर्बादी होने लगती है, हम करते कुछ और हैं और करने कुछ और लग जाते हैं। तो ये और सबसे इम्पॉर्टेंट बात लर्नर्स जो मैंने अभी बताई कि टीचर का इसमें कोई रोल नहीं होता और अगर मानव टच नहीं होता ना, मानव का कहीं पे उसका रोल नहीं होता तो वो मशीनीकरण हो जाता है, मैकेनाइज्ड हो जाता है, सब मशीन के तौर पे चलता है जिसमें कहीं भी ह्यूमन टच नहीं है, कहीं पे भी एक टीचर का जो रोल होता है हमारे को प्रोत्साहन देने का, हमारे साथ बातचीत करने का, अनौपचारिक तरीके से जुड़ने का, वो सारी चीज़ें इसमें इसकी कमी पाई जाती है। तो ये इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं। आशा है learners, you must have understood what is CAI, that is computer assisted instruction, and I hope you have understood what are its uses, advantages, how it is done, what are the basic assumptions behind it. And अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.